Now we are going to discuss SNC Pakistan subject wise, and this uh, subject wise curriculum will be discussed under preschool curriculum. Uh, जैसा हमने पहले बात की थी कि हमारा जो SNC है ये 2021 में पहली दफ़ा इसके अंदर अर्ली चाइल्डहुड के करिकुलम पे ख़ास तौर पे बात हुई, और फिर ये कि इसके अंदर करिकुलम कौन सा करिकुलम होगा और कैसा होगा इसके ऊपर तफसील से बात हुई। तो अब इसके जो बेसिक लर्निंग एरियाज़ हैं वो उसमें पर्सनल और सोशल डेवलपमेंट ही है बच्चों की, यानी उनकी अपनी लाइफ के बारे में वो ख़ुद कैसे रहें, कैसे साफ़ रहें, अपनी अपने बारे में उनको आगाही कैसे हो। फिर ये कि उनकी लैंग्वेज और लिटरेसी, ज़बान कैसी इस्तेमाल करेंगे, और उनको लिटरेसी जो बाकी जो डिजिट्स हैं और जो आपके वो लेटर्स हैं वो किस तरह से वो सीखेंगे। और फिर जो मैथमेटिक्स के जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं, काउंटिंग वगैरह, वो कहाँ तक उनको सिखाई जानी चाहिए, और ख़ास तौर पे ये कि उनके इर्द गिर्द जो दुनिया है उसका कॉन्सेप्ट उनको कैसे हो। दुनिया में जो इनके इर्द गिर्द लोग हैं, जो एनवायरनमेंट है, हवा है, फ़िज़ा है, उनके स्कूल का माहौल है, वहाँ उनको कैसे गुज़र बसर करनी है, कैसे रहना है। और फिर ये फ़िज़िकल डेवलपमेंट की जो बात है, ये पहले इससे पहले जितनी भी हमारी ECE की पॉलिसीज़ आई हैं पाकिस्तान में, उनमें फ़िज़िकल डेवलपमेंट पे कुछ ख़ास बात नहीं हुई, क्योंकि जब बच्चे खेल कूद रहे होते हैं तो हम अस्यूम कर लेते हैं कि उनकी फ़िज़िकल डेवलपमेंट हो रही है, लेकिन दर हकीकत आम तौर पर घरों में ही बच्चे खेलते कूदते हैं और स्कूलों में उनको बड़े सख्त नज़्म व ज़ब्त में रखा जाता था। तो 2021 का जो हमारा सिंगल नेशनल करिकुलम है उसमें इस बात को प्रमोट किया गया कि बच्चों की फ़िज़िकल डेवलपमेंट के लिए असातिज़ा को भी तरबियत दी जाए और बच्चों को भी मौक़े दिए जाएं। मिसाल के तौर पर बच्चे को पेंसिल कब पकड़नी है, बच्चे कितना रंग भर सकते हैं, और ये कि वो कितना खेल सकते हैं, कितना भाग सकते हैं, कब तक उनको बिठाए रखना चाहिए, कब उनको कोई एक्टिविटीज़ करवानी चाहिए, ये सारी बातें जो हैं वो फ़िज़िकल डेवलपमेंट का हिस्सा हैं। फिर ये कि उनको उनकी हेल्थ और हाइजीन और सेफ्टी के बारे में भी बताना, पहले ये भी वालिदैन का ही फ़र्ज़ समझा जाता था कि वो बच्चों को बिजली से, आग से, पानी से और मुख्तलिफ़ ख़तरनाक जगहों पे, ऊंचाई पे जाने से मना करें। लेकिन अब हमारे नए सिलेबस में ये बात शामिल है कि बच्चों को स्कूलों के अंदर भी बड़े महफूज एनवायरनमेंट में रखा जाए और उनको उनकी सेहत के ख्याल से जितने भी ख्याल किया जाए और जितनी भी चीज़ें सेहत से रिलेटेड हैं, जहाँ जहाँ वो अपना ध्यान रख सकते हैं, उनको वो सारे छोटे छोटे असूल जो हैं वो बताए जाएं। फिर ये कि क्रिएटिव आर्ट को इस सिलेबस का हिस्सा बनाया गया, क्योंकि बच्चे बचपन में रंग भरने के बड़े शौकीन हैं, मुख्तलिफ़ छोटी छोटी चीज़ें बनाने, जैसे कागज़ से जहाज़ बनाना, कश्ती बनानी, बॉल बनाना, मुख्तलिफ़ ऑब्जेक्ट्स बनाना, उनके लिए करिकुलम में ख़ास तौर पे ये चीज़ें डाली गई हैं।
इस सारे का मकसद असल में ये है कि बच्चों की एक होलिस्टिक डेवलपमेंट जो की जाए। और फिर जब होलिस्टिक डेवलपमेंट हो तो क्या सिर्फ एकेडमिक्स ही होलिस्टिक डेवलपमेंट है? ऐसा नहीं है, बल्कि उनको पेशेंस भी सिखाई जानी चाहिए और एम्पैथी भी। एम्पैथी ये है कि बच्चे अपने इर्द गिर्द जैसे जो लोग हैं उनके बारे में भी सोचें, उनके जज्बात के बारे में भी सोचें। वो किसी की पिटाई कर रहे हैं, वो रो रहा है और उनको परवाह नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि उनको दूसरों के जज्बात समझने की भी तरबियत बचपन से ही दी जानी चाहिए। फिर जो हमारे इर्द गिर्द डाइवर्सिटी है, वो डाइवर्सिटी रंग की है, नस्ल की है, जेंडर की है, बच्चे बच्चियाँ अलग अलग कास्ट, क्रीड, ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनमें बच्चों को झिझक होती है दूसरों को समझने में और दूसरों से बात करने में और दूसरों को कबूल करने में या एक्सेप्ट करने में। तो हम ये चाह रहे हैं इस, इस करिकुलम के हवाले से कि बच्चों को इन सारी चीज़ों की तरबियत दी जाए और ख़ास तौर पर ये सारी गाइडलाइंस असातिज़ा को दी जाएँ ताकि वो बच्चों की बेहतरीन तरबियत के चूँकि ज़िम्मेदार हैं, तो जब वो ये सारे उसूल जानते होंगे तो वो बच्चों की बेहतर तरबियत कर सकेंगे। फिर ये कि हमारे ECC के लिए चूँकि बहुत सी फैसिलिटीज़ भी, ये सब कुछ करने के लिए बहुत सी सहूलियात भी चाहिए, उनके लिए अलग जगह चाहिए, अलग कॉर्नर चाहिए, मैथ का कॉर्नर हो, लैंग्वेज का कॉर्नर हो, खेल का कॉर्नर हो, ये सारी जगहें चाहिए। इसलिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने सुजेस्ट किया कि इस कंड्यूसिव माहौल के लिए बजट भी एलोकेट किया जाए और कुछ मटेरियल्स जो ख़ास तौर पे बच्चों को मदद देंगे, यानी जैसे एजुकेशनल गेम्स हैं, कुछ कार्ड्स हैं, कुछ फ्लैश कार्ड्स हैं, मुख्तलिफ़ तरह की चीज़ें हैं जो बच्चों को इस तरह के कॉन्सेप्ट खेल ही खेल में सीखने में मदद देती हैं, वो हुकूमत सारे स्कूलों में मुहैया करे।